नमस्कार मैं लता संतानी पेट पूजा में आपका सौधत करती हूँ आज हम बनाने जा रहे हैं परवल की सब्ची जो बहुती क्रिस्पी और मज़ेदार बनीजी तो आएए दूबरते परवल बनाने के लिए हमने सबसे पहले लिया है 500 ग्राम परवल मसालों हम लेते हैं नमक, स्वादानुसार, मिर्च एक चमच, आदा चमच हल्दी, शेका हुआ जीरा है एक चमच, आदा चमच खस-खस, एक चमच तिल शेके हुए है वह भी, हरी धनिया और सुखा धनिया पा परवल को हमने अच्छे से दोग कर लिया है पहले कपड़े से और इसके बाद छील लिया और इस तरह से चार भाव में काट लिया है ज़िए तेल हमारा अच्छा गरम हो चुका है तो हम इसमें परवल डालेते हैं परवल हमें हाई फ्लेम पे ही तल्ये हैं परवल को हम बीज-बीज में चलाते रहे है परवल से शुगर कंट्रोल होता है और इसकी टाइटनिल में हमें भी सायक है गैस का फ्लेम हाई ही रखना है और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे प्राह करते रहना है और बीज-बीज में चलाना है ताकि इसका कलर एक साय देखिए कलर आ गया है गोल्डन अब इसे हम निकाल लेते हैं और गैस का फ्लेम आफ कर देते हैं देखिए कैसे गोल्डन कलर आया है एक सरीका क्योंकि हमने इसे लगाता चलाया है चलिए अगली कड़ाई में तेल डाल देते हैं कर देखिए अगल के आफ टिल डालेटे में और खसकर चलानेए तोगिए और जैसे ही फोड़ा इस्थिक जाएगा, तो हम डालेंगे अल्दी, नमक, मिर्च, जीरा पौडर, सूकी दनिया पौडर, और इसे मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह मिक्स करने के बाद, हम इसमें परवल दा लेंगे, गैस का प्लेम लो ही रखना है, हमें मसाले अच्छी तरह से मिडा लेने हैं, लो फ्लेम पे मसाले जलेंगे नहीं, अच्छी तरह से बनाएगु परवल हम आप ट्रेवल में ले जा सकते हैं, या बच्छों को टिफिन में ले सकते हैं, जा प्लेम हैं, जो एम को समय को एता लाएग, हमन नहीं प्लेम को भी ले जाले हैं, विसमें सवरो गर जाएग।